हेलो दोस्तों, मैं हूं दिनेश गाड़ी और आप सभी का click computer में स्वागत है। दोस्तों आज computer में सीखेंगे dca के बारे में। जी हाँ दोस्तों, dca kya है, dca में क्या-क्या पढ़ाया जाता है और यदि आप dca कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको किन-किन क्षेत्रों में जॉब मिलेगा, इन सारी चीज़ों की जानकारी आपको इस वीडियो में दिया जा रहा है। इसलिए दोस्तों इस वीडियो को आपको अंत तक ज़रूर देखना है। आइए दोस्तों सबसे पहले समझते हैं कि dca kya है। दोस्तों dca एक basic course है और dca का पूरा नाम है डिप्लोमा इन computer एप्लीकेशन। दोस्तों dca में computer का बेसिक जानकारी दिया जाता है। अब आइए दोस्तों समझते हैं कि dca में क्या-क्या पढ़ाया जाता है। dca में सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन ऑफ computer बताया जाता है, जिसमें आपको पढ़ाया जाएगा हिस्ट्री ऑफ computer, जैसे कि computer का आविष्कार कब हुआ और पहले computer किस प्रकार का था, यानी कि पूरा आपको हिस्ट्री computer का बताया जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको पार्ट्स ऑफ computer, जैसे कि computer के जो पार्ट्स होते हैं, कीबोर्ड, माउस, मॉनिटर, सीपीयू, इन सारी चीज़ों के बारे में आपको इसमें जानकारी दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको बताया जाता है पार्ट्स ऑफ सीपीयू, जैसे कि सीपीयू के अंदर में जो पार्ट्स होते हैं, motherboard, hard disk, RAM, ROM, ये सारी चीज़ों के बारे में इसमें आपको जानकारी दिया जाएगा। फिर दोस्तों आपको बताया जाएगा विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम, यानी कि विंडो से रिलेटेड जो भी आपको जानकारी है, जैसे कि विंडो एक्सप्लोरर हो गया, कंट्रोल पैनल हो गया, इन सारी चीज़ों के बारे में आपको यहाँ जानकारी दिया जाता है। फिर दोस्तों आपको पेंट के बारे में बताया जाएगा, जहाँ पे आपको ड्राइंग सिखाया जाता है। उसके बाद वर्ड पैड में आपको कुछ लेटर टाइपिंग करना सिखाया जाता है। dca में दोस्तों आपको माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के बारे में बताया जाता है। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक पैकेज है और इस पैकेज में बहुत सारे प्रोग्राम होते हैं, जिसमें आपको सिखाया जाता है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट वर्ड एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, जिसमें आप लिखने से संबंधित जितने भी काम होते हैं वह सभी काम आप इसमें आसानी से कर सकते हैं। इसमें दोस्तों आपको लेटर लिखने का तरीका सिखाया जाता है और साथ में दोस्तों आपको ड्राइंग करना, टेबल बनाना और दोस्तों आपको फोटो एडिट करना भी इसमें सिखाया जाता है। यदि आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को सीख जाते हैं तो आप बहुत ही सुंदर और अट्रैक्टिव एक लेटर बना सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो देखा जाए तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ऑफिस में सबसे ज़्यादा उपयोग होने वाला प्रोग्राम है। दोस्तों एम एस वर्ड सिखाने के बाद आपको dca में माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल सिखाया जाता है। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल भी एक एप्लीकेशन प्रोग्राम है। दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में गणित से संबंधित जो भी काम होता है वो सभी काम आप इसमें आसानी से कर सकते हैं। और दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में सीट होता है, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं, और सीट में डाटा टाइप कर सकते हैं। जैसे यहाँ एक टाइप किया हुआ डाटा और इसमें आइटम नेम है, मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस, क्वांटिटी यहाँ पे टाइप किया हुआ है और यहाँ पे रेट दिया हुआ है। और दोस्तों इसे कैलकुलेट करके टोटल निकाला गया। यानी दोस्तों आप बड़ा से बड़ा गणित को फार्मूला डाल के एक्सेल में कम समय में हल कर सकते हैं। दोस्तों एम एस एक्सेल सिखाने के बाद आपको dca में माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट सिखाया जाता है। माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट भी एक एप्लीकेशन प्रोग्राम है और इसमें प्रेजेंटेशन तैयार किया जाता है। जैसे आप अपना प्रोजेक्ट का प्रेजेंटेशन बनाना चाहते हैं तो आप माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट में बहुत ही सुंदर और अट्रैक्टिव एक प्रेजेंटेशन तैयार कर सकते हैं। इसमें प्रेजेंटेशन बनाने का सभी ऑप्शन दिया हुआ है। इसके बाद दोस्तों आपको dca में इंटरनेट सिखाया जाता है कि इंटरनेट क्या है, इंटरनेट कैसे काम करता है, वेब पेज क्या है, वेब ब्राउज़र क्या है, ईमेल आईडी कैसे बनाया जाता है, प्रिंट कैसे दिया जाता है, डाउनलोड कैसे किया जाता है और दोस्तों इसमें बहुत सारा जानकारी आपको दिया जाता है। और दोस्तों dca में computer से रिलेटेड बहुत सारा बेसिक जानकारी दिया जाता है जो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। आइए दोस्तों अब समझते हैं कि dca course कंप्लीट कर लेने के बाद आपको किन किन क्षेत्रों में जॉब मिल सकता है। तो दोस्तों आपको डाटा एंट्री में काम मिल सकता है। इसके अलावा दोस्तों यदि आप dca के साथ में टाइपिंग किए हैं तो आप टाइपिंग के क्षेत्र में काम कर सकते हैं। और दोस्तों आप computer ऑपरेटर के तौर पर कोई भी ऑफिस में काम कर सकते हैं और साथ में दोस्तों आप कॉल सेंटर में भी काम कर सकते हैं। dca ऑफिस वर्क के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है और दोस्तों dca कंपटीशन एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। जब भी हम कंपटीशन एग्जाम देते हैं और वहाँ जो computer से रिलेटेड जो क्वेश्चंस आते हैं वो सभी बेसिक से ही आते हैं। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एवं सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।